कि गुदिनिंग इस्टुडेंट कुछ प्रोवर्म रखिए मैंने आपके सामझे चार प्रोवर्म्स रखिए और इसमें जो हैं इंडुक्टिंग इफेक्ट आई पर कांजुगेशन और रेजरेंस इफेक्ट सभी काम करेंगे तो इसके बिसिस पर आपको कुछ बताना है जै कि देखनें तो आप क्या concept लगाओं क्या लाजिए सबसे पहले हैं तो यहां पर यह भी है और यहां पर आपर नी है और यह था तो मिधाय जो है इसका था हाइप कांजुगेशन कांपर काम करेगा और रेट पर हाइप कांजुगेशन कांव करेला प्लस एयुँच काम पर आप करेंगें यहां पर सिर्फ और रहता है इसके बेसिस पर आप क्या बहुते यहां पर इंडुक्र इन पर यह लग रहा है कि और थो में इंडेक्टि जारा लगी है कि पास नहीं है ठीक है और प्लस आई से एसे रिटी का क्या हो जाती तो मैं यह गोलूगा कि सबसे जादा जो होगी वह होगी सेगिडी एक नगए प्लस एच और एक साथ लग जाते हैं तो इंड़ेक्ट इफेक्ट जो है इसमें थोड़ा ज़ाना है इसमें प्लस आई थोड़ा कें कम है क्योंकि inductive fact distance dependent effect है तो इसमें प्लसिय कम और उसके प्लस ही ज्यादा है ज़्यादा प्लस है तो प्लस है प्लस और प्लस है ज्यादा हो जाने से S-E-Q-S-T-Rion सबसे कम जाएगा तो फस्ट की सबसे कम आएगा फिर बचा कौन जो बचेगा वो थड़ बच जाएगा तो यह आप बोलोगी S-E-Q-S-T-Rion ठीक है तो इसमें तो यह और लगर जाएगा आप चलते हैं इसे तो यहाँ पर ने को यह एनोड इस एनोर्टुगा यहां पर जो एफेक्ट चलेगा वो माइनस एप चलेगा, यहां पर भी चलेगा क्या, माइनस एप चलेगा, इस एनोर्टुगा यह कौन सी पोजिशन पर है, यह मैटा पर, यहां पर सिर्फ माइनस एप चलेगा, और यहां पर क्या चलेगा, माइनस एप सब्सकी कीक्षे जहाए सब्सकी में या जाला है कि परइस की सब्सकी कपेर नीहि Kayla welcome पिर जो नमर आएगा वो थार्ड पर नमर आ जाएगा तो यह अपना हो नहीं देंगे तो इसमें यह जाएगा अब इसमें बात करते हैं इसमें और उसके पास क्या positive charge है उसको लक्टन चाहिए तो सबसे ज़्यादा इस्टरमिटी इसकी मज़स होगी so first विर इस इस्टरमिटी जो है ही हो सबसे ज़्यादा ही फिर second वह जाएगा फर्ड वह पौर्थ वह जाएगा इसका क्या इफट लगता है इसके दोनों इफेंट लगते है minus i लगता है और plus i भी लगता है जाना बड़ा कौन से होता है minus i जो ज़्यादा बड़ा होगा उसके according stability सोचेंगे अपाँ minus i होगा तो electron कीछेगा इसमें positive charge है पहले सी positive है तो electron ये क्यों किचवाएगा और नहीं है नहीं देना चाहिएगा तो इसमें stability क्या हो जाएगा डाउं हो जाएगा चार्ज अगर कम होता है तो stability क्या होती है इंक्रीज होती है चार्ज बढ़ जाता है तो stability decrease होती है इस पर positive charge हो लिए अगर electron कीचने लग गया तो positive charge जादा बढ़ जाएगा इस डिका फोगे हैं री सब्स हो गया है आसरी कि कम हो जाएगी है फिर इसक पोजितीव चार्ज कम हो जाएगा इसकी इस त्रिप्र इस चो रुग जाएगी वह होगी इसके गंपेर में इसके गंपेर है तो हमने सेटी को बोलेंगे इसके बाद देखो थार्ड में माइनिस आई की वाज़े से एलेक्रॉन खीचेगा पॉसितिव चार्ज बढ़ जाएगा इस्टरविटी कम हो जाएगी और एमों को की केसी बात करते हैं यहां बढ़े हो और यह जो है एच इसके बीच मेट होने लगती है और पोजिसें पर और पैरा कोजिशन की बात करें तो दीवों यहां पर जो लगेगा क्या माइनिस और गिए और बड़ा कॉंसा होगा बड़ा माने से हो इसके विज़से तो सबसे ज़्यादा है यहां पर चूकि क्या हो गया है यहां पर यहां पर आपन यह बोलेंगे हैं और यहां पर चूकि क्या हो गया तो थोड़ी से कम हो जाएगी लेकिन इतनी भी कम नहीं होगी जतनी इसके कम हो जाएगी तो इसके बाद फर्स आजाएगा और इसके बाद जाएगा वो कौन आ जाएगा इस में हाइब का मोट करा तरह के बहां कर रहते हैं कहीं पर किक्षण के他是 नइट की अगर आपको यह चीज़े समझ आए वीडियो अच्छा लगा तो आप ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिए सेर लीजिए सब्सक्राइब कीजिए थैंक्यू सो मच